नमस्कार साथियों, आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि बोरियाँ नजर आ रही है और इन बोरियों में आलू भरा हुआ है और आलू से भरी हुई बोरियाँ इस टेलर में भरी हुई थी और टेलर गुजरात सप्लाई के लिए जा रहा था। तो आखिर पुलिस ने इस टेलर को क्यों पकड़ा जिस टेलर को आप देख पा रहे हैं? जी हाँ, इस टेलर में 60 लाख की अवैध शराब भी भरी हुई थी और पुलिस के हत्थे ये टेलर कैसे चढ़ा और एक सबूत जिसके सहारे पुलिस के हाथ में ये टेलर पहुँच गया। तो आखिर पूरा क्या मामला और किस तरीके से 60 लाख की शराब पुलिस ने जब्त की, हम आपको बताते हैं। इस टेलर के अंदर 60 लाख की अवैध शराब भरी हुई थी। जी हाँ, इस टेलर में छह सौ उनपचास कार्टून अवैध शराब के भरे हुए थे और अवैध शराब को छिपाने के लिए ट्रेलर के अंदर अवैध शराब के ऊपर आलू की बोरियाँ भरी हुई थी ताकि कहीं पर भी नाकाबंदी या पुलिस जाँच करे इस ट्रेलर की तो आलू की बोरियाँ देखकर इस ट्रेलर को छोड़ दे। आजकल जो तस्कर है वो नए नए तरीके अपना रहे हैं तस्करी को लेकर। भीनमाल पुलिस ने भी एक कार्रवाई की थी, वहाँ पर भी ट्रेलर के अंदर अवैध शराब के ऊपर आलू की बोरियाँ मिली थी और उसी के पैटर्न यहाँ पर भी मिला है। और इस टेलर में 60 लाख की अवैध शराब भरी हुई थी और एक सबूत जिसके सहारे पुलिस इस टेलर पर पहुँची और उसके बाद में इस टेलर को जब्त कर लिया। दरअसल वो सबूत क्या था हम आपको बताते हैं। इस टेलर के अंदर जो अवैध शराब के कार्टून भरे हुए थे उसमें से एक कार्टून के अंदर भरी हुई जो बोतलें थी वो बोतलें टूट गई थी और जिसके चलते बदबू आ रही थी। गुड़ामालानी पुलिस भी मेगा हाईवे पर होटलों की जाँच कर रही थी, गश्त कर रही थी और नाकाबंदी भी कर रही थी। और उसी दौरान एक होटल पर जब पुलिस पहुँची, रामजी का गोल स्थित एक होटल पर जब पुलिस, गुड़ामालानी की जो पुलिस है वो पहुँची तो ये ट्रेलर नजर आया और ट्रेलर के अंदर पहले से ये कार्टून की जो बोतलें हैं वो टूटी हुई थी जिसके चलते बदबू आ रही थी। और जब पुलिस ने पास में उस बदबू आने पर उस ट्रेलर की जाँच की, तलाशी ली तो उसके अंदर पहले तो आलू की बोरियाँ नजर आई। ट्रेलर के अंदर आलू की बोरियाँ पुलिस को नजर आ रही थी तो वहीं पुलिस को ट्रेलर से अवैध शराब की बदबू भी आ रही थी। पुलिस भी हैरान कि आलू की बोरियों के नीचे आखिर क्या है और जिसके बाद पुलिस ने जब तलाशी ली आलू की बोरियों के नीचे, तब जाकर पता लगा कि इस ट्रेलर के अंदर अवैध शराब भरी हुई है। जिसके बाद ट्रेलर को पुलिस थाना लेकर आई गुड़ामालानी और उसके बाद में जब्त कर लिया। और ट्रेलर मालिक के खिलाफ, ट्रेलर का मालिक जो गोपाराम है, गोदारों की ढाणी, जो गांधव कला का रहने वाला है, जिसके खिलाफ आबकारी अधिनियम के तहत पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। तो वहीं ट्रेलर चालक की भी पुलिस तलाश कर रही है। ट्रेलर चालक लावारिस हालत में ट्रेलर को छोड़कर फरार हो गया था, जिसके बाद पुलिस मामला दर्ज करके जाँच कर रही है।
गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर श्रीमान एसपी साहब के निर्देशन में गश्त एवं होटल चेकिंग, ढाबा चेकिंग चल रही संदिग्ध वाहनों की चेकिंग करते हुए मैं जब रामजी गोल की तरफ गया तो एक होटल के बाहर एक ट्रेलर संदिग्ध अवस्था में खड़ा पाया गया।
जिसको चेक उसके आसपास कोई व्यक्ति नहीं मिला। ट्रेलर में देखा तो आलू के कट्टे भरे पाए गए। कट्टों को हटाकर देखा तो उसके नीचे शराब के कार्टून भरे पाए गए।
कितने कार्टून बरामद हुए सर?
छः सौ उनपचास कार्टून बरामद हुए हैं, जिसके संबंध में शराब की जब्ती कर प्रकरण दर्ज किया गया है और वाहन में मिले कागजात के आधार पर मुलजिम को नामजद किया गया है।